प्रिय छात्रों नमस्कार। Unlock Study के दसवीं कक्षा के गणित में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली चार दशमलव चार के प्रश्न संख्या पाँच को सॉल्व करेंगे। प्रश्न संख्या पाँच कहता है, क्या परिमाप 80 मीटर तथा क्षेत्रफल 400 मीटर स्क्वायर के एक पार्क को बनाना संभव है? यदि है तो उसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। बच्चों, यहाँ न ही लंबाई पता है और न ही चौड़ाई पता है। जब दोनों में से कुछ भी पता नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में हम दोनों को क्रमशः एक्स और वाई मान लेते हैं। तो आइए लिखते हैं। अब यहाँ परिमाप 80 मीटर कह रहा है, तो बच्चों एक असमंजस मेरे साथ ये होता है कि हम आयत का परिमाप लगाएं या वर्ग का परिमाप लगाएं। तो यहाँ हम लंबाई एक्स माने थे, चौड़ाई वाई माने थे, तो लंबाई और चौड़ाई दोनों अलग-अलग माने थे, तो लंबाई और चौड़ाई आयत में अलग-अलग होता है। तो आयत के परिमाप का सूत्र यहाँ लागू करेंगे। आयत का परिमाप कितना कह रहा है? 80 मीटर। अब आयत का परिमाप होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर 80 मीटर। तो टू इंटू लंबाई है एक्स और चौड़ाई है वाई बराबर 80 मीटर। अब गुना करने से अच्छा है कि हम इसको कैंसिल कर दें। तो दो से कैंसिल करेंगे, कितना आएगा? 40। अब लिखेंगे x प्लस वाई बराबर 40। तो y का मान कितना हो जाएगा? y बराबर हो जाएगा 40 और प्लस x है तो माइनस एक्स। अब y का मान 40 माइनस एक्स आ जाता है। अब मेरे पास लंबाई भी x के पद में हो गया और चौड़ाई जो हम y माने थे वो भी x के पद में हो गया। तो अब सवाल कह रहा है क्षेत्रफल 400 मीटर स्क्वायर है, तो हम अब इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। अब लंबाई गुने चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल होता है। तो लंबाई का मान कितना है? X है, और चौड़ाई का मान आपका कितना आया? 40 माइनस एक्स। तो लिख लेंगे 40 माइनस एक्स। क्षेत्रफल कितना है? 400 मीटर स्क्वायर, तो लिखेंगे 400। अब इसको गुना कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा? 40 से x में गुना होगा तो क्या होगा? 40x, और प्लस x का माइनस एक्स से गुना होगा तो प्लस माइनस माइनस एक्स में एक्स से गुना होगा तो एक्स स्क्वायर बराबर चार सौ। अब इसको हम द्विघात समीकरण के पद में लिखेंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर प्लस चालीस एक्स और बराबर चार सौ है तो बराबर के बाद वाले को हम प्लस को माइनस में करके लिखेंगे और माइनस को प्लस में करके लिखेंगे, तो प्लस चार सौ है तो माइनस चार सौ बराबर शून्य। अब माइनस को कॉमन ले लेते हैं तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस चालीस एक्स है तो माइनस चालीस एक्स, माइनस चार सौ है तो प्लस चार सौ बराबर शून्य। एक्स स्क्वायर माइनस चालीस एक्स प्लस चार सौ। बच्चों अब मुझे दो संख्या चाहिए जिसे जोड़ने या घटाने पे ये बीच का संख्या आ जाए और गुना करने पे इसका और इसका गुना करके जो अंक आएगा, तो इसके साथ तो कोई अंक है नहीं तो एक मान लेते हैं, तो चार सौ एकम चार सौ, तो गुना करने पे चार सौ आना चाहिए। ऐसा संख्या है माइनस बीस गुने माइनस बीस, तो माइनस बीस और माइनस बीस को गुना कर देते हैं तो क्या आता है, माइनस माइनस प्लस और बीस में बीस से गुना होगा तो चार सौ। ठीक है, एक कंडीशन मेरा पूरा हो गया। अब माइनस बीस को हम जोड़ देंगे माइनस बीस, तो क्या हो जाएगा, माइनस बीस माइनस बीस तो क्या आएगा, माइनस चालीस। तो जोड़ने या घटाने पे माइनस चालीस भी आ जाता है और गुना करने पे चार सौ भी आ जाता है। तो माइनस बीस और माइनस बीस को हम अब सवाल में लिखेंगे। एक्स स्क्वायर माइनस बीस एक्स माइनस बीस एक्स और प्लस चार सौ बराबर शून्य। अब यहाँ दो पद को अलग कर लेते हैं और दो पद को अलग कर लेते हैं। अब यहाँ x कितना है, दो है और यहाँ एक है, तो x कॉमन ले लेते हैं। तो दो x में से x कॉमन ले लिए तो कितना बचेगा, एक x माइनस बीस, और यहाँ माइनस बीस कॉमन ले लेते हैं तो इसमें का x बच जाएगा और प्लस का चिन्ह बदल जाएगा क्योंकि हमने माइनस कॉमन लिया है, तो माइनस बीस में बीस से गुना करेंगे तो चार सौ हो जाएगा बराबर शून्य। अब एक बार अंदर वाले संख्या को लिख लेते हैं और एक बार बाहर वाले संख्या को लिख लेते हैं। तो x माइनस बीस और अंदर में है x माइनस बीस बराबर शून्य। अब x माइनस बीस बराबर शून्य कर देंगे और एक बार x माइनस बीस बराबर शून्य कर देंगे, तो x माइनस बीस है तो बराबर के बाद प्लस बीस आ जाएगा और इधर भी माइनस बीस है तो बराबर के बाद प्लस बीस आ जाएगा। अतः पार्क की लंबाई बराबर कितना था, x माने थे, तो x का मान कितना आया 20, और चौड़ाई क्या माने थे y, तो y का मान कितना आया था 40 माइनस एक्स। तो लिखेंगे y बराबर 40 माइनस एक्स, यानी 40 माइनस एक्स का मान 20 है, तो बराबर कितना आ जाएगा 20। तो लंबाई भी 20 निकल कर आता है और चौड़ाई भी 20 निकल कर के आता है। बच्चों जब लंबाई और चौड़ाई बराबर आता है तब हम उसे वर्ग कहते हैं। लिखेंगे अतः पार्क बनाना संभव है, पार्क वर्ग के आकार का बनेगा। बच्चों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, take care, stay home, stay safe. तो घर में रहना है, सुरक्षित रहना है और अपने समाज को भी सुरक्षित रखना है।